मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है भगवान परशुराम मेरी विद्या मेरा साहस मेरा सामर्थ सब क्यों छूट रहे हैं मुझसे ऐसा क्यों हो रहा है भगवान परशुराम अंगराज काईन भगवान परशुराम के शब्दों को स्मरण कीजिए जो विद्या अनीती के मार्ग पर चलकर प्राप्त की जाती है, वो संकट के समय में साथ छोड़ देती है। ये भगवान परशुराम का श्राप नहीं अंगराज, प्रक्रती का नियम है। किन्तों मैंने अथक श्रम किये थे विद्या प्राप्त करने के लिए वासुद्या, फिर मुझे क्यों मेरी विद्या का विस्मर्न हो गया। विद्या प्राप्त करने का प्रेतन आपने क्यों किया था अंगराज, या विद्या का महत्व जाना था आपने, या विद्या प्राप्त करके समाज को लाप देने की एक्छा थी आपके रुदे में, या केवल अपने अपमान का प्रतिशोध लेने हे तू आपने विद्या वास्तव में विद्याप्राप्त करने हे तू श्रम की तो आविशक्ता ही नहीं होती, केवल एक आगरता और समर्पन परियाप्त है, ज्यान तो आत्मा का सहज गुण है, और आप, आप बुद्धी मान, आप ही बताई, विद्या ग्रहन करते समय, मन एक आगरते उने ही रहता, जब ग्यान को मनुष्य साधन मानता है, किसी अन्य वस्तु को प्राप्त करने हे तू ग्यान ग्रहन करने निकलता है, तब ग्यान ग्रहन करते समय, उसका मन स्थिर नहीं हो पाता, ग्यान उसकी आत्मा का गुण नहीं बन पाता जैसे रंग रंग वस्त्र का अपना गुण नहीं होता है इसलिए सूर्य प्रकाश में तप कर रंग छूट जाता कि जो वेक्ति अमुल्य ग्यान का मोल जानकर ज्ञान प्राप्त करता है वो उत्तम बन जाता है किन्तु जो वेक्ति कुछ और प्राप्त करने के आशाय से ज्ञान प्राप्त करता है वो जीवन भर श्रेष्ट बनने की स्पर्धा में लगा रहता है किन्तु कुप्तम नहीं बन पाता आपने भी ज्ञान प्राप्त किया किसी आशाय से भगवान की शरण में रहकर भी आपका मन शांत नहीं हुआ आप प्रतियोगिता करते रहे कहीं दूर बैठे अर्जुन के साथ ज्ञान प्राप्ति का आपका आशै ही अनुचित्था तो इस विद्या का विस्मरण कैसे नहीं होता अंग राज कैसे नहीं करता मैं प्रतियोगिता वासुदेव, कैसे समझोता कर लेता अपने जीवन के साथ, यह समाज नेरंतर ही मेरी संभावनाओं को कुछलता रहा है, मेरी शक्ती को सम्मान नहीं दिया, मेरी सौपनों को स्विखार नहीं किया, सदा ही सूत पुत्र कहकर अपमानित करत रहा है मुझे, इश्वर की दीवी संभावना मनुष्य का अधिकार है वासुदेव, और यह समाज किसी को उसके अधिकार से किस प्रकार बंचित कर सकता है, अवश्य ही ये घोर अपराध है राध है, जाती पाती का भेद करना, और इन मिथ्या भेदों के आधार पर किसी म सम्मान से वंचित रखना मान असा के विरुद है, तो फिर मेरा क्या दोश है वासुदेव, यदि मेरे मन में असन तोश चन्मा, यदि मैने प्रतियो गीता की, यदि मैने बल पूरवक अबना अधिकार प्राप करने का प्रयत्म किया, तो मेरा क्या दोश है वासुदेव, एक समय था अंगराज, जब कृतवीर के पुत्र, कार्तवीर अर्जुन नाम के एक शत्रिय राजा ने महर्शी जमदगनी की हत्या करती महर्शी के पुत्र ने क्या किया जानते हैं आप उन्होंने अपनी पीड़ा में भी विचार किया कि क्यों उनके पिता महर्शी जमदगनी की हत्या की गए कहां फैला था अधर्म उन्होंने अपनी पीड़ा का विस्मरंड कर दिया समगर समाज की पीड़ा को अपना लिया और अधर्मी शत्रियों का नाश कर समगरारे वर्थ को शुद्ध करने को जीवन मंत्र बना दिया वो केवल प्रतिशोद लेकर बैठते है तो आज भगवान पर शुराम नहीं कहला तो हाराध है आपको जो दुख और अपमान मिले वो वास्तविक्थे किन्तों आप उन्हें अफसर बना ले तो समाज का उधार होता और आपका कल्यान होता आप जैसे शक्तिमान मनुष्य का आधार यदी अन्मे शोशित और पीड़ित लोगों को मिल जाता है कितने जीवन सुख से बर जाते आपके पास संभावना भी थी सामर्थे भी था और उस पीड़ा का अनुभव भी था किंतु आपने अपना जीवन उन्हें समर्पित नहीं किया है आपने अपना जीवन समर्पित कर दिया दुर्योधन को जिसके पक्ष में केवल अधर्व था और कुछ ने अब देखिये अपनी स्थिति आप दुर्योधन के पक्ष में खड़े रहे आप पांचाली के वस्त्रहरन जैसे पाप के भागी बने आप अपनी माता का सम्मान नहीं कर पाए अपने ही भाईयों के दोदो पुत्रों की हत्या की आपने और आज अपना धर्म गवाकर अपनी विद्या गवाकर अपना संतोश गवाकर अपने ही अनुज के हाथों मरने के लिए सज्ज खड़े आप यथार्त कह रहे हैं वासुदेव किन्तु मैं मित्र दुर्योधन के उपकारों का विसमरन नहीं कर सकता कौन सा उपकार राध्ये क्या आप से मित्रता करने के पश्चा दुर्योधन ने समग्र रहस्तिनापूर के सूतों और पीडित मनुष्यों को विद्या का अधिकार दे दिया क्या उसने सारे पीडित और शोशित समुदाय को अपना लिया नहीं तुर्योधन की मित्या मित्रता का सत्य आप जान पाते जदी दुर्योधन आप उसके माध्यम से संसार के पीड़तों को लाव करवा पाते हैं। वास्तव में उसे सारे अधर्मों और अपराधों से मुप्त करवा पाते हैं। किन्तु आपने सत्य जाना ही ने। आप पर किये गए उपकारों का वास्तव में कोई मुल्ले ही नहीं था। मैंने जीवन भर पीड़ितों और वंचितों को दान दिया है वासुधिया। अपनी संपत्ती में से अपने पास कुछ भी नहीं रखा। धंदान का वास्तव इकलाब दानी को होता है। दान प्राप्त करने वाले को नहीं। आपने यदि अपने सामर्थे का उपयोग अपने जैसे पीड़ुतों को स्वतंत्रता दिलाने के लिए किया होता। तो सबको लाब होताराद है। आप कहते हैं कि समाज ने आपकी संभावनाओं का नाश कर दिया। किन्तु ईश्वर द्वारा दी गई उन संभावनाओं का मूले। तो आपने जाना ही नहीं। एक सकते जान लीजी। जो वेक्टी समाज के लिए जीता है। उसे सुयम भी लाब खुता है। किन्तु जो वेक्टी केवल अपने लिए जीता है। वो सुयम को और समाज को दोनों को हानी पहुचाता है। कुरुक्षेतर में आज जो विदवन्स हो रहा है। उसका कारण ना दुर्योधन है और ना ही मामा श्री शकुनी ये पाप तीन महा रथियों का है महा महीम भीष्प, गुरुद्रोन और आप का थे आप दीनों ने यदि अपने मानेओं धर्म का त्याग करके समाज के कल्यान का विचार किया होता दुर्योधन को साहेता नहीं दियोती, तो ये युद्धी नहीं होता आप उचित कह रहे हैं वासुदेव इस समाज को जितनी हानि अधर्मियों से नहीं होती उस स्यधिक हानी धर्म जानने वालों की निश्क्रियता से होती है इस महायुत का पाप हमारे सर अब समय है राध है अपने दुखों को भूल जाई अपने अधर्म का त्याद कीजिए और अपनी मृत्यू को स्विकार कर लीजिए इसी में समाज का और आपका कल्यान है राध है मैं आप कादेश स्विकार करता हूँ वासुदेव मेरी माता कुंती से कहिएगा कि वो मुझे एक शमा कर दे और पाचारी से कहिएगा मैंने अपना रक्त बहाया है उसके अत्मान के लांचन को धोने के लिए उसे एक बश्न है वासुदेव क्या मेरी समर्थिका परिचय कभी भी नहीं हो पाएगा जाधे जब आपके हाथ में धनुष नहीं आपके रत का पईया भूमी में धसा और आपको अपनी विद्या का विस्मरण हो गया है ऐसे अफसर का लाब उठा कर आपका वद्ध करना पड़ रहा है यही आपके सामर्थिका प्रमान ने